मित्रो आज ये एक हर्ष का अवसर है कि देश में प्रधानमंत्री श्री नरिंद्र मोदी जी ने जिस प्रकार से विकास के मानकों को देश में आगे बढ़ाया है और मने प्रधानमंत्री जी की नीतियों से पूरे देश के जन मानस में भारत के आगे बढ़ने का एक विश्वास प्राप्त हुआ है उन नीतियों से प्रभावित होकर के आज राज्यसभा के तेलगू देशम पार्टी के जो उनका राज्यसभा का दल है उसके चार सदस्यों ने अपने राज्यसभा के दल की बैठक करके उनके इस बड़े भाग का भारती जन्ता पार्टी में बिलए करने का फैसला किया है केंदर में पूर्व मंत्री रहे श्री वीयस चौदरी जी वायस चौदरी जी श्री सीएम रमेज जी श्री टी जी वेंकटेश जी और श्री जी मोहन राव जी उनका आज थोड़ा राज्यसभा में एक पैर में मोच आने से उनके हस्ताक्षर से उन्होंने अपना समर्थन पत्र दिया है और तेलगु देश्यम के इस गुट ने आज भारतिय जन्ता पार्टी के राज्यसभा के संसद्य राज्यसभा के दल में अपना विलय करने का फैसला किया है और इसका जो पत्र है उन्होंने राज्यसभा के सवापती और उप्राश्टपती माने वेंकिया जी के समक्ष पेश किया है हमारे राज्यसभा के नेता शिरिथावर्चन जी पार्टी के हमारे कारेकारी अद्यक्ष माने जगत प्रकाश नड़ा जी के साथ उन्होंने अपना ये पत्र पेश किया है हम भारती जन्ता पारिटी में उनके आग्मन का स्वागत करते हैं और मैं हमारी पारिटी के कारेकारी अध्यक्ष मानिये जगत-प्रकाश नड़ा जी से निवेधन करूँगा और श्री थावर्चंजी से भी नेवेदन करूँगा कि वे चार में से जो हमारे तीन सदस्याँ पर उपस्तित हैं उनको पुश्वगुज दे करके भारती जनता पार्टी का पटका पैना करके विदीवत उनको पार्टी में शामिल करें मैं अग्रह करूँगा माने जगत प् है क्दोप्वचिए झाल क्वच करें तारी खर्वण करिवेदी जर्चनिस भी नेडियतक मैं जबदीत प्यांटी में था हम टतरी जगे थाओछude ओपथए डिवफ झाल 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 मित्रों जैसा कि भुपेंदर जी ने आपको बताया Y.S. चौदरी जी, रमेश जी, वेंकटेश जी और मोहन जी एक लंबे समय से इनके मन में विचार आ रहा था कि आदर निये प्रधान मंत्री जी के नेत्रतु में जिस तरीके से देश आगे गया है under the dynamic leadership of the Prime Minister शी नरेंद्र मोदी जी and the organizational skills of Amit Shaji which has made the party grow in leaps and bounds इन दोनों बातों से प्रभावित होकर और आंदर प्रदेश के विकास के लिए positive note पर आप भारतिय जमता पार्टी में शामिल होना चाहते हैं आज सुबह इनकी बैठक Y.S. चौदरी जी के नेत्रतु में हुई जिसमें इन्होंने एक प्रस्ताओ हमारे राष्ट्री अध्यक्षे Amit भाई शाह जी को यह कहते हुए दिया कि हम प्रस्तावित करते हैं कि हम अपनी पार्टी के चार सदस्य आपके साथ भारतिय इंता पार्टी में विले करना चाहते हैं मानिय राष्टी अध्यक्षी ने उसको स्विकृति दी और स्विकृति देने के पश्षाद मैं और थावर्चन जी उस पत्र के साथ भारत के उपराष्ट्रपति और हमारे राज्यसभा के चेर्मेन शिवंके या नाइडू जी के पास गए और हमने वो पत्र इनका भी प् करेंगे भारतिये जनता पार्टी का तिल्गु देशन पार्टी राज्यसभाक्री का विले इसको स्विकृति भारतिये जनता पार्टी ने दी है अब ये सभी भारतिये जनता पार्टी के सदस्य हैं मैं इनको इस बात का विश्वास दिलाता हूं कि भारतिये जनता in the politics of positivism inclusiveness सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास तो सबका विश्वास लेते हुए हम आगे बढ़ेंगे और मुझे पूरा भरोसा है कि चारोही नेता आंदरप्रदेश के जमीनी नेता हैं इनके positive notes के साथ काम करने से आंदरप्रदेश में भारतिय इनता पारटी को पूरी ताकत के साथ हम इनका समर्थन करते हुए भारतिय इनता पार्टी का बेस आंदरप्रदेश में बढ़ाएंगे Good evening dear friends. As you are all aware, the mood of the nation which has very clearly shown in the recent elections. So after that, we all have decided that we should join in building this great nation. That's one of the reasons. Particularly for me, I also have got an experience having worked for three and a half years as MOS with the Honorable Prime Minister as the leader of the cabinet. So this decision was taken mainly to join in building the nation and particularly for the state of Andhra Pradesh because for various reasons we have definitely suffered. So thereby we want to emphasize all the issues raised in AP Reharnation Act to be implemented as early as possible and this is the best platform what we thought to work with cooperation and coordination rather than confrontation and competition. That's it. Thank you. I'll see you next time.